तो आज हम फिर से कुछ और वैकेंसीज लेकर आए हैं पंजाब पुलिस से रिलेटेड। आप देख सकते हैं पंजाब पुलिस में वैकेंसी निकली है recruitment of civilian support staff in Punjab bureau of investigation. तो कौन सा विभाग है? इन्वेस्टिगेशन विभाग में ये वैकेंसीज निकली है। किसकी? Civilian support staff की। इसके अंतर्गत काफी सारी वैकेंसीज निकली हैं। मैं आपको एक एक करके सभी डिटेल्स दूंगा, बस आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। सभी प्रकार की डिटेल्स मैं आपको दूंगा जो एक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले एक कैंडिडेट को पता होनी चाहिए। रिक्रूटमेंट पोर्टल कौन सा है? वही जितनी भी वैकेंसीज निकलती हैं यहीं से आपकी रिक्रूटमेंट होती है। आप देख सकते हैं इस पोर्टल पर जाकर आपको रजिस्ट्रेशन करना है। और इससे पहले मैंने पंजाब पुलिस में जो हेड कांस्टेबल की वैकेंसीज निकली थी उस पर भी एक वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मेरे चैनल पर एक प्लेलिस्ट बनी हुई है पंजाब के नाम से, वहां पर जाकर आप पंजाब से रिलेटेड सभी खबरें देख सकते हैं। तो उस वीडियो को आप जरूर विजिट करें। ओपनिंग डेट कब से आप अप्लाई कर सकते हैं? शाम के चार बजे सत्रह अगस्त से, यानी ओपन हो चुका है। और लास्ट डेट क्या है? सात सितंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको किसी प्रकार की दिक्कत आती है तो आपको हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है। ग्रीवेंस विंडो भी दी गई है, अगर आपको किसी तरह की दिक्कत आती है तो यहाँ पर आप अपनी प्रॉब्लम्स बता सकते हैं। Online applications are invited from Indian citizens to fill 634 post है civilian support staff की। काफ़ी सारी अलग अलग कैटेगरी की पोस्ट है, मैं भी आपको बताऊंगा। और the recruitment for filling up the vacancies in the cadre of civilian support staff shall be carried out through a common application form and computer based test. तो आपका एग्जाम होगा, आपको बता दिया जाएगा जब भी होगा। पोस्टिंग डिप्लॉयमेंट, पंजाब पुलिस के जो रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग आपकी डिप्लॉयमेंट होगी। टेंटेटिव वैकेंसीज कितनी है? तो ग्रुप सी की ये वैकेंसीज हैं civilian support staff के तहत। तो सबसे पहली वैकेंसी कौन सी है? लीगल ऑफिसर की। टोटल मैंने आपको ऊपर बताई दी थी कितनी है, और लीगल ऑफिसर की कितनी है उनमें से ग्यारह है। कैटेगरी वाइज बाइफर्केशन आप देख लीजिए, जैसे जनरल की चार है, कोई भी अप्लाई कर सकता है, किसी भी राज्य से अप्लाई कर सकता है, बशर्ते आपको क्वालिफिकेशन पूरी करनी होगी, जो मैं अभी आपको बताऊंगा। तो आप ये कैटेगरी वाइज देख लेना। टोटल ग्यारह पोस्ट है लीगल ऑफिसर की। उसके बाद पोस्ट है असिस्टेंट लीगल ऑफिसर की, टोटल 120 वैकेंसीज हैं, कैटेगरी वाइज आप देख लीजिए। उसके बाद है फोरेंसिक ऑफिसर की 24 वैकेंसीज हैं, कैटेगरी वाइज आप देख लेना। मैं स्लो कर देता हूं ताकि आप देख सकें अच्छी तरीके से। उसके बाद है असिस्टेंट फोरेंसिक ऑफिसर, डेढ़ सौ वैकेंसीज है, 150। यहां भी कैटेगरी वाइज बाइफर्केशन आप देख लीजिए। नेक्स्ट पोस्ट है कंप्यूटर या फिर डिजिटल फोरेंसिक ऑफिसर की, टोटल तेरह वैकेंसीज है, कैटेगरी वाइज बाइफर्केशन दी है। नेक्स्ट पोस्ट है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऑफिसर की, बाइफर्केशन आप देख लीजिए। उसके बाद है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी असिस्टेंट की, सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट में दो सौ चौदह वैकेंसीज हैं, कैटेगरी वाइज बाइफर्केशन आप देख लीजिए। उसके बाद है फाइनेंशियल ऑफिसर की, टोटल ग्यारह वैकेंसीज है। उसके बाद है असिस्टेंट फाइनेंशियल ऑफिसर की, टोटल सत्तर वैकेंसीज हैं।
The number of post में भी इंक्रीज डिक्रीज, ये आपको पता ही होता है, घटाई बढ़ाई जा सकती है। रिजर्वेशन के रूल्स आपको पता ही हैं। पंजाब सरकार के जितने भी रूल्स हैं वो आपको फॉलो करने होंगे। पाँच साल की रिलैक्सेशन जो दी जाती है वो आप देख लेना एक बार। अब बात करते हैं पे स्केल की। सैलरी काफ़ी अच्छी है, लीगल ऑफिसर की है उनतीस हज़ार दो सौ रुपये। हर एक की मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा, आप खुद देख लीजिए। मैं थोड़ा स्लो कर देता हूं वीडियो यहाँ पर, आप अच्छी तरीके से देख सकते हैं किसकी कितनी सैलरी है। काफ़ी अच्छी सैलरी रखी गई है। अब बात करते हैं नेशनैलिटी की। आपको पता है इंडियन सिटीजन होना चाहिए। एज लिमिट कितनी है? मिनिमम 18 और मैक्सिमम सैंतीस वर्ष की आपकी आयु होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन आपको पता ही है S C B C O B C को जो दी जाती है। और कट ऑफ डेट क्या है एज की? एक जनवरी 2021 को आपकी आयु देखी जाएगी। इस दिन आपकी जो एज लिमिट है अठारह से सैंतीस वर्ष की होनी चाहिए। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं। पहली जो क्वालिफिके पोस्ट है वो है लीगल ऑफिसर की। इसकी क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है? Bachelor degree in law with minimum of 50% marks. तो लॉ में जो डिग्री मांगी गई है बैचलर डिग्री, और साथ साथ 50% मार्क्स आपके आए होने चाहिए बैचलर डिग्री में, या फिर इक्विवेलेंट फ्रॉम अ सेंट्रल और state government recognise university. Experience सात साल का मांगा गया है। कैसा? एज अ लीगल प्रैक्टिशनर या फिर practising lawyer in Supreme Court of India या फिर हाई कोर्ट या फिर district court. Assistant legal officer, यहाँ पर भी बैचलर डिग्री मांगी गई है लॉ में, 50% आपके मार्क्स होने चाहिए। दो साल का अनुभव मांगा गया है। फोरेंसिक ऑफिसर में यहाँ पर डिग्री मांगी गई है स्नातक की फोरेंसिक साइंस में, सात साल का आपको अनुभव होना चाहिए। असिस्टेंट फोरेंसिक ऑफिसर, यहाँ पर भी स्नातक मांगी गई है फोरेंसिक साइंस में, दो साल का आपको अनुभव होना चाहिए। कंप्यूटर या फिर डिजिटल फोरेंसिक ऑफिसर, यहाँ पर स्नातक मांगी गई है बैचलर डिग्री कंप्यूटर साइंस या फिर आईटी या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन, बारह साल का आपको अनुभव होना चाहिए। आईटीओ यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऑफिसर, यहाँ पर भी सेम डिग्री मांगी गई है, bachelor degree in computer science, IT और electronics and communication with emphasis on computer software, सात साल का आपको अनुभव होना चाहिए। Information technology assistant bachelor degree मांगी गई है कंप्यूटर साइंस में वही, और मिनिमम दो साल का आपको अनुभव होना चाहिए। Financial officer bachelor degree in commerce मांगी गई है या फिर फाइनेंस फ्रॉम अ सेंट्रल या फिर state government university recognise university, सात साल का अनुभव मांगा गया है। असिस्टेंट फाइनेंशियल ऑफिसर और बैचलर डिग्री इन कॉमर्स मांगी गई है, वही एग्जैक्टली सेम जो फाइनेंस ऑफिसर के लिए है, दो साल का आपको अनुभव होना चाहिए। Apart from the above mentioned qualification, all candidate must have passed matriculation examination with Punjabi as one of the compulsory subject or elective subject or any other equivalent examination in Punjabi language specified by the Punjab government. तो इनके साथ साथ जितनी भी क्वालिफिकेशन बताई गई है, इनके साथ साथ कंपलसरी है कि आपने दसवीं में पंजाबी सब्जेक्ट पास किया हो, चाहे कंपलसरी रेगुलर सब्जेक्ट के रूप में या फिर इलेक्टिव सब्जेक्ट के रूप में, या फिर इक्विवेलेंट पंजाबी कोई भी लैंग्वेज पास की हो, कोई भी एग्जाम पास किया हो पंजाबी लैंग्वेज में जो कि पंजाब सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त हो। तो ज़्यादातर तो प्राप्त मान्यता प्राप्त होते ही हैं, इस बात की आपको दिक्कत नहीं है। चाहे आपने हरियाणा से पंजाबी सब्जेक्ट पास किया हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं।
अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। दो स्तरीय एग्जाम होगा, stage one stage two. Stage one में आपका सीबीटी एग्जाम होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप आपका एग्जाम होगा। स्टेज टू में केवल आपकी स्क्रूटनी की जाएगी डॉक्यूमेंट्स की। एमसीक्यू टाइप में क्या होगा, सौ क्वेश्चंस होंगे, चार मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा। बाइलिंगुअल होंगे, बाइलिंगुअल में कैसे, पंजाबी और इंग्लिश, हिंदी इंग्लिश नहीं है, पंजाबी इंग्लिश है क्योंकि पंजाब राज्य की ये वैकेंसीज हैं। syllabus क्या रहेगा लीगल ऑफिसर का, आप एक बार देख लेना। मैं अगर एक एक करके बताने लगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, फिर भी मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ दे देता हूं। तो syllabus of legal officer and assistant legal officer के लिए क्या रहेगा, संविधान भारत का आपसे पूछा जाएगा जिसमें अस्सी मार्क्स का होगा, इंडियन पॉलिटी कह लीजिए शॉर्ट में। क्रिमिनल एंड सिविल लॉज पूछे जाएंगे दो सौ मार्क्स के, जिसमें आईपीसी और सीआरपीसी सीआरपीसी से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। और जितने भी जो एक्ट होते हैं जो कानून से संबंधित होते हैं, जैसे आपको पता ही है Indian contract act, SC ST act, NDPS act, POCSO act, prevention of women and domestic violence act, ये आपको पता ही है सभी सभी प्रकार के जो कानून से संबंधित एक्ट है, आईटी एक्ट। लैंग्वेज से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज से, comprehension Punjabi to English translation, Punjabi आपको पैराग्राफ दिया जाएगा, आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, लैंग्वेज पंजाबी भी पूछी जाएगी। General awareness, quant, mental ability, सभी प्रकार के आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके बाद क्या आप देख लेना, कोई बड़ी बात है नहीं। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है तो आप मुझसे कमेंट करके जरूर पूछना, क्योंकि चौवालीस पेज का ये काफ़ी लंबा नोटिफिकेशन है, एक बार मुझे आपको पूरा दिखाना है। बस यहाँ पर syllabus दिया है, अलग अलग जितनी भी वैकेंसीज निकली है सबका syllabus यहाँ पर डिफाइन कर दिया गया है, ताकि ताकि बाद में आपको कोई दिक्कत ना आए। आप इसे पूरा देख लेना। मैं और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेता हूं अगर कोई दिए हैं। Total duration of computer based test दो दो घंटे का आपका एग्जाम होगा, टोटल सौ क्वेश्चंस होंगे, एक क्वेश्चन चार नंबर का है तो इस हिसाब से आपके चार सौ मार्क्स हो गए। एडमिट कार्ड आपको बता दिया जाएगा, वेबसाइट आप विजिट करते रहिएगा। नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं, there will be a negative marking, तो हो नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। 25% मार्क्स आपके काट लिए जाएंगे। एक क्वेश्चन चार मार्क्स का है तो एक नंबर आपके कट जाएंगे अगर आप गलत उत्तर देते हैं। नॉर्मलाइजेशन रहेगा, फॉर्मूला आप देख लेना, नॉर्मलाइजेशन सबके लिए एक है तो फॉर्मूले का क्या करेंगे। मिनिमम मार्क्स कितने चाहिएंगे after normalization is carried out in the above mentioned manner. Candidates belonging to SC, BC, EWS and ex serviceman category shall be required to score a minimum of 25% marks and candidates belonging to other category shall be required to score a 30% marks. Other category आपको पता ही है जनरल ही होती है। Answer key and seeking of objection आपको बता दिया जाएगा, जब भी आपको ऑब्जेक्शन दी बता लगाने के लिए कहा जाएगा। पचास रुपये आपसे लिए जाएंगे, अड़तालीस घंटे का आपको समय दिया जाएगा। अलर्ट टू कैंडिडेट एसएमएस या ईमेल के माध्यम से आपको भेजे जाएंगे, लेकिन इसके भरोसे आप मत रहिएगा, आपको वेबसाइट रेगुलरली विजिट करनी है। डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी आपको पता ही है, जो जो डॉक्यूमेंट्स आप एप्लीकेशन फॉर्म में भरेंगे आपके पास वो प्रूफ होना चाहिए, सभी आपको दिखाने होंगे।
तो आप गलत डॉक्यूमेंट बिल्कुल भी मत भरिएगा। मेरिट लिस्ट आपको पता ही है, मेरिट के आधार पर आपकी सिलेक्शन होती है। Declaration of result, result भी आ जाएगा, पहले आप एग्जाम तो दे लीजिए। मेडिकल एग्जामिनेशन भी होगा, पुलिस के एग्जाम में होती ही है। मेडिकल एग्जाम आप पूरा एक बार देख लेना। कैरेक्टर भी आपका अच्छा होना चाहिए, वेरिफिकेशन ऑफ सर्टिफिकेट भी होगा। ज्वाइनिंग एंड प्रोबेशन, शुरुआत में हर Job को जब पर प्रोबेशन पर रखा जाता है। अब बात करते हैं फीस की। जनरल की कितनी होगी? पंद्रह सौ रुपये मात्र। एक्स सर्विसमैन सात सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए नौ सौ रुपये, ये टोटल है एप्लीकेशन प्लस एग्जामिनेशन फीस मिलाकर। ई डब्ल्यू एस के लिए नौ सौ रुपये, शुक्र है कम की है, और पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए नौ सौ रुपये। मोड ऑफ पेमेंट, अगर फॉर्म ऑनलाइन है तो पेमेंट भी ऑब्वियस है, ऑनलाइन ही होगी। No other fee payment mode shall be considered. Online application procedure, मैंने आपको ये लिंक बताया जो ब्लू कलर में दिया है, इस पर आपको जाना है। यहाँ पर जाकर आपसे सिंपल सी डिटेल्स मांगी जाएगी, आपके नाम, फादर नेम, सब आपकी personal detail, mobile ID, documents, बस, और आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो आपको फोटो के साइज बताए गए हैं, जैसे 50 से 200 किलोबाइट इमेज का साइज होना चाहिए, सिग्नेचर का भी 50 से 200 किलोबाइट, इन सब चीज़ों का बस आपको ध्यान रखना है। फिर अगर आपसे नहीं हो पाता है कि रिसाइज नहीं हो पाता है तो आप पेंट में आप रिसाइज कर सकते हैं, पेंट में ऑप्शन होता है इमेज को रिसाइज करने का। हेल्पलाइन नंबर भी दिया है, ऊपर भी बताया गया था। अगर आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म से या फॉर्म फिल करते वक्त या पेमेंट करते वक्त किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप इस toll free number, toll free number यानी आपका कोई चार्ज नहीं लगेगा, इस पर आप कॉन्टैक्ट जरूर करें। दिनकर गुप्ता आईपीएस डीजीपी साहब। तो ये था पूरा नोटिफिकेशन, 44 पेज का नोटिफिकेशन मैंने आपको बताया। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको सभी प्रकार के पॉइंट्स पता चल गए होंगे। आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, इससे मुझे बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन मिलता है। इस चैनल पर बहुत जल्द ऑल ओवर इंडिया के जितने भी स्टेट्स हैं और यूनियन टेरिटरीज हैं, चाहे प्राइवेट Job हो, गवर्नमेंट Job हो, सभी बहुत ही जल्द हर एक वैकेंसी की डिटेल आपको इस चैनल पर प्राप्त हुआ करेगी। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इससे हमें बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन मिलता है।